So, hello everyone. So, कैसे आप लोग उमीद कर रहा हूं कि मज़े में हो? है न? एक्जाम बिलकुल पास है और समझ सकता हूं, that nerves, that must be catching on you, I can understand that very well. So, before starting with this course, that is the Ramban course for Audit and Law, जहां पर हम video discussion करने वाले हैं, Let me give you a brief introduction, कि how you have to proceed with this course and कौन से चीज़ा आपको ध्यान रखनी है इस course को start करने से पहले. सबसे पहली चीज़, यह जो video discussion का course है, इसका objective क्या है? इसको objective ही है कि सरह हम संजीवनी लेकर आगे, मतलब संजीवनी को objective किया था कि यहां पर बच्चों ने मेरा regular class कर लिया, मेरा fast track कर लिया, exam से पहले एक फटा-फट revision चाहिए, या फिर कोड भी बचा जो self-study कर रहा है, और उसको चाहिए कि एक फटा-फट audit law का एक concept समझ में आजाए और retention में हमें help मिल जाए, तो उसके लिए मनें संजीवनी कोर्स निकाल दिया 23 hours का, and that actually helped the students out, to learn the subject, to remember the subject, to understand the concept in a better manner, to interlinking the concepts in a better manner, लेकिन उसके बाद मैंने हर बार एकी चीज़ बोला कि संजीवनी कोर्स आपको 50 की guarantee दिला देगा, अगर आपको exemptions है क्या और करने होंगे साथ मैं test देना होगा, तो अब generally students का concern आता है कि sir questions practice करने में time बहुत लगता है, मतलब बहुत जादा time लग जाता है, एक एक chapter के questions को करने में काफी काफी time लग जाता है, and इसके चलते हैं हम questions पूरा करी नहीं पाते, तो मेरे दिमाग में आया कि क्यों ना कोई ऐसा course निकाल दिया जाए कि 15-16 घंटे के अंदर कम से कम बच्चों को हर एक question का overview मिल जाए, जो भी practice manual में है, जो भी study material में है, अगर ऐसा हो जाए तो I think मुझे लगा कि ये students के लिए बहुत जादा beneficial रह जाएगा, और जो exemption का target है, वो और भी जादा असान बन जाएगा बच्चों जो मेरा scanner available है, और जिन लोगोंने मेरा audit का रामबान course लिया है, वहाँ पर हम लोग discuss करने वाले है, practice manual and study material, study material उन chapters में discuss करेंगे, जहां in addition to the PM कुछ अलग questions available है, and कुछ chapters जिसके coverage बहुत कम है PM के अंदर, वहाँ पर हम लोग scanner से भी अपना discuss करेंगे, तो audit matter is going to be a mixed approach, nearly 6 chapters from scanner, rest of the chapters from practice manual, few of the chapters from study mat as well, and law के अंदर हम बात करें, entirely scanner, because law में practice manual institute के available नहीं है, plus amendment के भी issues होते है, तो इसलिए law में we are going to do entirely discussion from scanner, तो यह important चीज है, तो सबसे पहली चीज भाई, यह धियान रखना कि यहां पर आपन questions practice करने वाले है, यहां पर आपन concepts का base नहीं बनाने वाले है, यह पर हम लोग learning techniques में सेखने वाले, please make this register in your mind, so that is why यह कोर्स किन के लिए beneficial रहेगा, आपने पढ़ लिया है, आपने सब कुछ कर लिया है, बस question के practice की कम ही है, उनके लिए beneficial रहेगा, आपने पढ़ ही नहीं है audit law, आपने गलत course चूस कर लिया, अगर आपने पढ़ ही नहीं रहा के लिए है, self study बहुत अच्छे से कर लिया है, questions की practice नहीं हो पारी, संजीवनी देख लिया है, questions नहीं कर रहे है, questions में बहुत time लग रहा है, this course is for you, तो अगर आपको लगता है कि भाई, सबसे पहले आपको जो content matter audit law, content matter में ही आपको confidence नहीं है, content matter ही आपको ठीक से नहीं आता content matter में आपको लग रहा है कि आप revise नहीं कर पा रहे है, आपको चीज़े याद नहीं रहती, तो पहले आप या तो faster classes लीजिए, मेरा या तो संजीवनी कोर्स लीजिए, time बहुत ही काम है, और सिर्फ एक polishing के जरवा है, तो संजीवनी कोर्स लीजिए, 23 hours के अंदर आप खतम क कर लेंगे संजीवनी कोर्स का, उसके बाद आप ये 15 hours का वीडियो स्टार्ट करें, जहां पर हम question का discussion करने वाले हैं, तो 23 plus 15 hours, कुल मिलाकित is going to be 38 hours, and 38 hours के अंदर you will be done with nearly 80% of the concepts and 450 questions, I think that is more than sufficient to get exemption in this subject, लेकिन पहले जरूरी है कि भाई, तुम पहले क्या कर लो, concepts clear कर लो, चा then संजीवनी कोर्स plus this combo of this रामबान कोर्स is the perfect choice for you, तो पहले आप वो चीस complete कर लें, उसके बाद आप इन वीडियो को देखना, start करें, आप कोशिश करें कि जो sequence प्रवाइट की गई है, आप उसे sequence में वीडियो को देखें, काफी questions मैंने जाधा discuss किया है, काफी questions मैंने तेखर discuss किया है, कुछ questions के अंदर मैंने proper presentation technique भी बताइए कि how to present in the exam, काफी questions जहां मुझे लगा कि थोड़ा सा base देने की ज़रुवत है, मैंने आपको base भी दिया है कि हाँ भाई, this is the base, this is the question, this is the answer, जहां मुझे लगा कि presentation सिखाने की ज़रुवत है, मैंने presentation सिखाया है, जहा वाद, classes देखते वक्त, अगर आपको कोई भी technical issue आता है, कोई भी technical issue आता है, मतलब, because यह technology है, तो 100 में से 2 या 3 बच्चों को technical issue आ जाता है, तो अगर आपको technical issue आता है, आपको हमें थोरा सा time देना परेगा, उससे resolve करने के लिए, instant resolution आप expect नहीं कर सकते, because 1000 students से भी जाधा classes ले रहे होते हैं, 1000 students ले रहे होते हैं, and आप just imagine करें कि अगर 5% बच्चों को भी technical issues आ रहे हैं, then that volume is a big volume, right? So that is why आप क्या करोगा, अगर कोई भी problem आएगा, कोई भी technical issue आएगा, आप mail कर देंगे, at auditsagasolution at the rate gmail dot com, auditsagasolution at the rate gmail dot com, आप mail कर देंगे, 48 hours का wait करेंगे, 48 hours के अंदर आपका problem resolve कर दिया जाएगा, I understand कि आपके लिए time pressures है, 48 hours आपके लिए wait करना शायद बहुत जादा हो जाए, लेकिन आप हमारी भी problem समझेंगे, कि बहुत सारे students है, we will try कि 24 hours के अंदर problem resolve हो जाए आपका, बट अगर 24 hours के अंदर नहीं होता, तो 48 hours के अंदर तो पक्का ही हो जाएगा, आप auditsagasolution पर mail कर दीजिएगा, and तब तक you can start your studies by your own, अगर problem आती है तो, 100 मैं से 99 cases में problem नहीं आता है, तो पहले आप क्या करने वाले हो, पहले आप अपने concepts क्लियर करने वाले हो, either by using fast track course, और या फिर by using the sanjeevni course, अगर आपको last night polish चाहिए, last night bush trap चाहिए, and then आप ये सारे videos को मेरे साथ क्या करने वाले हो, देखने वाले हो, जहाप हम questions की practice करेंगे, अब आपको यहाँ पर एक चीज़ करनी है, क्या करनी है, कि जब हम videos का discussion करेंगे, कुछ questions होगा कि या यह तो बहुत easy है, यह तो बहुत tough है, तो जो easy है, fine, जो tough है, mark कर लो, अगली बार आपको वो practice करना है, मैं अगर कोई भी additional बाते बताई हैं, अपने incorporate कर लिया, साथ साथ, साथ साथ note down कर लिया, that is going to help, प्लस उसके बाद make sure कि भाई, अपने videos देख लिया है, अपने questions भी कर लिया है, तो try giving test, test ज़रूर दे, because test is something that is going to actually tell you, कि आपको कितना याद है, आप कितना लिख पा रहे हो, लिखते हैं आपके कितने हाथ का रहे हैं, आप test कैसे देंगे हैं, आपका कोई भी physical center है, वहापर आप वहाँ test दे सकते हो, अगर वो एक reliable test platform है, आप ICI के mock दे सकते हो, अगर आपका self evaluation अच्छा है, या फिर अगर आप चाहते हो, कि कोई professional आपका test ले, और फिर 100 मा का test भी लिया जाता है, फिर MCQ test भी लिया जाता है, everything is covered, objective exemption लेके आने हैं अपने अपो, पहले concepts clear करो, using the Sanjeevni course, retention increase करो, using the Sanjeevni course, and the free revisionary voice clips that is available, उसके बाद questions करो, using this course, अगर आपको लग रहा है कि आपको, खुदको questions practice करने में बहुत दा टाइम लग रहा है, and then finally do a lot of written practice, and go through a lot of test, and that is surely going to guarantee your exemption, है ना, that is surely going to guarantee your exemption, बाकी मुझे उमीद है कि आप इस course को enjoy करेंगे, और definitely ये जो positivity का स्थर है आपके अंदर, उसको कहीं ना कहीं increase करने वाला है, all the best.